हेलो एब्रिवन आज के इस वीडियो के अंदर हम कुरल ड्रॉप इंटरफेस के बारे में ही और डीटेल में डिस्क्रिप्शन को देखेंगे जैसे कि पिछले वीडियो के अंदर आपने यह देखा कुरल ड्रॉप के अंदर आप किस तरीके से निव डॉक्यमेंट लेते हैं उनके ले आउट के बारे में तो आज की वीडियो के अंदर आपको इंटरफेस में शॉटकर्ट कीज आप किस तरीके से अपने कीबोर्ट का औ स्टार्ट में नियू डॉक्यमेंट प्रक्लिक करते हैं यहां पर साइज एक हो रिया गया है विद और हाइड मिलीमेटर में जिसाब चेंज करके इंचेस्मिक कर सकते हैं होगी और हाइट 11 नमबर फिजस अभी मैं रखना चाहूँगा रेंडर रेजलिशन प्रीहंडर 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 ओके सब देखने के बाद आप कर लेंगे जिसके बाद और आपको एक डॉक्यमेंट ओपन करके देगा जो कि आपके सामने एक डिफॉल्ट स्क्रीन आच भी अब जैसे अब को बताए गया था इंटरफेस के रिगार्ने तो सबसे पहले आपके पार सुनर्फेस आता है वह आपके मैनुबर के होते हैं अब मैनु बार आपके पास मैं जिसमें अगर आप क्लिक करता है तो आपको काफी औप्शन दियर चाते हैं आपको काफी help करते हैं for better illustration तो देखें यह आपके पास file edit view है जो कि आपको नीचे जो बार है standard bar standard toolbar इनके अंदर भी दिया है तो अभी आपकी जो nourishment होगी tools के साथ वो standard toolbar से start okay तो देखेंगे सबसे पहले आपके पास यहां पर आप आईए अपने माउथ के लिए के जाएंगे आपके चांट्रोल and that means start a new document अगर आपने आपके लिक करते हैं आपके पास एक न्यू दॉक्मेंट का डायरेक बॉक्स आजाएगा okay second option आपके पास आता है open control करेंगे इससे आप एक एक्जिस्टेंस फाइल को open कर सकते हैं उसके बाद save करने को option आता है अभी यहां पर यह active नहीं इनको active करने के लिए आपको एक figure बना एक figure drop करना होगा अपने किया अब आप यहां पर एक्टिवे हो चुए है तो पर सब्सक्राइब करेंगे सेफ करने करेंगे अगर आपको सिस्टम के साथ प्रिंटर अटैच है आप कंट्रोल पे हिट करेंगे और आपके जो आपका बॉर्डर का एरिया है वो प्रिंट होजाएगा उसके बात कंट्रोल एक्स अपका कट करने के लिए होता है तो यह आपका कट होजाएगा गराफ एक करेंगे और बीसमें डिलक्कॉर्ट Jewish को एक जैसे आपने देखा यह स्टेंडर्ड टूर्बार एक तरह का एक इंटर फेस होता है जो कि आपके वोकिंग को और ज्वादा फास्ट रहता है अगर हम कट कॉपी पेस की बाद जाने अगर आप एडिट में जाता है आपको कट कॉपी पेस यहां पे शो हो जाता है अब आप आगे देखेंगे जो होरें तो अन्डू करने के लिए च्ट्रूब में स्थक्राइब बिटाता है अब अगर आप एक चीज़ नोटिस करें आपके अंडूरीटों के साइड में लिटल बिट डाउन एरो इस अगर आप क्लिक करेंगो तो आप डैरेक्टली किसी एक सेप पर भी जा सकते हैं तो यहां से आप करेंगे इसके बाद यहां पर पॉर्शन है सच कंटें अगर आपके पास और क Bluetooth, लासेंस है अगर आप अगर के पास अगर आप के पास करेंगे और एक पॉंप संसी कि लासे और सेकंड पोशन है कंट्रोल ई एक्सपोड आप कुछ भी आपके कोड़ दो में बनाया है ट्रॉक या इलस्ट्रेट किया है आप उसे बाहर ले जाना चाहते हैं कोड्रों से आपको पीडियो फॉर्मिट है पाप लिए अदर आप इलस्ट्रेट करते हैं आपके पास जो पॉक्स बन गया है या पिर आपने कोई पैलाग्राफ आपने कोई टेक्स्ट अगर किया है आपके कोड्रों के स्क्रीन तो आप उस इंबेड़ डेटा को एक पीडियाफ के अंदर कर सकते हैं तो आपको डारेक्टली पीडियाफ को पॉर्शन देदेगा उसके बाद यहां पर देखेंगे यह आपके पास होता है जूम लेवल जूम लेवल क 10% 25 जितना आप जूम करना चाहते हैं आप करते हैं अगर आप देखेंगे यहां पर कुछ पूर्शन से तो फिट सेलेक्टेट पेज विज रिच यह किसलिए होते हैं तो फिट अगर आप क्लिक करेंगे तो भी तब आपने जब भी कोई भी एक औपजेक्ट पर्टिक्री सेलेक्ट किया है तो कुरल जो ऑटोमेंटिक लिए उसके फिट पेज आके आपको वह व्यू दे देगा इसी के साथ साथ अगर आप यहां पर तू सेलेक्टेट जाते हैं अगर आप से कोई पर्टिकलर एक एक हम यहां पर एक यहां पर एक एलिप्स डॉप कर देए और सेज को आपको जुम आप करके देगा अगर आपने तो विट किया तो विट करेंगे जैसे आपको प्रीविस वीडियो में भी बताये था राइट तू लट यह लट टू राइट जाने वाली डिरेक्शन को हम विट से इंडिकेट करते हैं इसके बाद आप इन्हें हैट के आपके पास पूर्शन है फुल स्क्रीन जिसकी शॉट कट की होती है अगर आप मैक यूज करेंगे हिट करते ही आप देखेंगे आपके पास कम्प्लीट स्क्रीन आप पर सो जाते हैं एक सिंपल क्लिक करेंगे और आपके वो स्क्रीन आउट भी हो जाएगी उसके बाद आप पास जो रूलर से आपे मैंशन किया गए है तो आप रूलर को इनेबल कर सकते हैं और यह आपके रूलर होते हैं और जो अभी हमने आपके पिक किया है यह आपके गाइट स्क्रीन और अगर आप देखेंगे ऑगे तो यहां पर आता है रूलर के थर्ड पॉस्टिन डेल पर क्लिक कर देखेंगे तो रूलर क्लिक करें तो आप आप अशनाप यहांसे अभी हम इनको रूब होते हैं इसके बाद स्नाप जो क्यों हल्प है नाप्टू मिंस यह होता है कि अगर आप एक डूक्र आपके पास अगर एक फिगए हैं के साथ अगर आपको इस दूसरा ऑप्जेक्ट अटैच करना चाहते हैं तो आप देखेंगे कि आप जैसे ही पास्ट लेखे आएंगे तो आप मिड़ पॉइंट आपको शो कर रहा है सेंटर शो कर ला यह सारी एजस और सारी इंफरमेशन अपको मिल रही है क्योंकि स्नाप टू ऑप्जेक्ट अक्टिवेट अगर आपने स्नाप अप्जेक्ट करते हैं अब देखिए अगर अब आप प्रिक करते हैं और यहां पर पेज़ भी बन करते हैं उसके बाद अगर सारी इंफरमेशन अगर आपके बाद आता है वेलकम स्क्रीन काफी जल्दी आना चाहते है तो आपके पर आपके बाद आप देखिंगे ऑप्शन कंट्रोल जे कंट्रोल जे क्या होता है यहां पर आप देखिंगे च्श्रोल जे में सेट योर वॉक्स्पेस प्रेफरेंस अगर आप आपके चूवर्ट अई दिपोल्ट रखना चाहते हैं क्लासिक परना चाहते हैं यहां से तो आपने डिर्ट्पेक कर सकते हैं और वह आपका आपको convert करके दे देगा यहाप इलस्ट्रेशन ही करना चाहँगा उसके बास आपके पास जो page sizes हैं वह भी आपने इंडिकेर कर सकते हैं background भी आप बता सकते हैं यह काफी आपके इलस्ट्रेशन को उसके बाद यह आपका होता है अपने साथ काफी अधर सक्टर भी लेता है जो कि अब डिरेक्टली हैं से आप स्वाइप कर सकते हैं दूसरे करें जाने जब अदर अब देखें स्टैंडर टूल बार और आपका मैनी टूल बार तो यह circle के rectangle square तो इनके लिए आप क्या करेंगे देखिए अगर मैं इस page के border को खटाना चाहता हूं तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं border हटाने के लिए आपको view में जैसे previous class में बताया गया था जाएं पेज में जाएंगे पेज में जाएंगे पेज आप अंटिक कर देंगे वह वहां से चाहिए आपको ऐसा करेंगे जिसमें कि आपको माउस करें ना करना पड़े और सिर्फ आप कीबोड से भी यह सेम कमांड रन कर सकेंगे पिलकुल possible है इसके लिए आप क्या करेंगे देखिए एक जब नोटिस करेंगे जब कभी भी आप मैन्यूबाग को थोड़ा मैन्यूबाग से अगर आप एक्सेस करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके इस फाइल एडिट व्यू ले आउट इन सब के एक नीचे आपको एक अंडर स्कोर है एक नीचे वी के नीचे एक जैसे भी बताई गया था वी पे तो अगर आप इन्हें एक्सेस करना चाहते हैं तो यह एक तरह की आपके थाफुल कमांड हो जैसे कि वी के नीचे अंडर स्कोर है तो आपको वी अगर वी ओपन करना है आप आल्ट के साथ अगर वी को हिट करेंगे और के साथ अगर आपन है यहां पर कोई मांश करस्कमर हो आपके की बोड से ही और के साथ भी बाट के साथ भी पे जाएंगे पी बेजाएंगे पे इलिए तो स्थीम आपके पास कमांड आपकी होती है पीज़ा इस तरिके से आप अपे अगर आपका वेल अप्शिन इन्टै लेगा कापी जाएद होगा अगर आप का सक्षच आपको विंडो में विल्टाएं तो विंदो को आपको आल्ट डबलॉट को उसके बाद अगर आप देखेंगे कि यहां फे आपको पास ऑक्षन आता है और आप C को डिट करेंगे तो वह को आपके पास सभी पैनल को डिफेंट और अलग लग करके आपको देड़ेगा जिसाब उन्हें दुबार से एड़स्ट कर सकते हैं अपने वो के अकॉर्ड आपको इंट्रस्टिंग आपके पास इलस्ट्रेशन और आप्शन को उस्तमाल करने के लिए शॉर्टकट कीज होती हैं तो आपको करना क्या यह कोई शॉटकर कोई लेंदी कमांड नहीं है आपको सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आल्ट के साथ अगर आप वी को हिट करते हैं यह पैनल उपन हो जाएगा उसके बाद अगर आगे फॉर्दर जाना चाहते हैं तो आप को बताएंगे पी का मतलब वो पेज पर जाएगा उसके अगर आप दुबारा पीड़ करेंगे तो पेज बार को एक्ज़क्यूट कर देगा तो यह आपके पास पॉर्शन होता है जाने के लिए और हटाने के उसके बाद देखें अब आप तो यहां पर पेज के साथ देख सकते हैं अगर evalu शेयरे अफमार करते हैं उसके रचली करें अगर आप दोबारा राएट करनाया करना चाते हैं तो आपfracet कर सकते हैं तो इसे आपके पास इंटरबर जिसमें कि आपको पेज के बारे में उनके डूलक के बारे में गाइक के बारे में और standard और menu bar को किस तरह से fastly use कर सकते हैं उनके shortcut keys, shortcut command यह सब आपको बता लेगे हैं तो hope हों कि आप इस practice को अच्छे से करें और हर एक tools को खुद से भी try करें All right? Thank you